अने एक भारत श्रेश्च भारत थकी अभी अनेक क्रांतिकारी योजनाओ थकी नया भारत ना निर्माणने गतिया अपनार माननिय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ने तालियों ना गड़गडार्थी वधाविये अंदावाज ने मां चैनल पजल परिगे। अंदावार कम आड़ाज ने शॉपी को ने लोगू ऱगड़ाए अम्दाबाद में सौपिंगी बेड़र के पड़े रहे हैं वहाँ अम्दाबाद में सौपिंगी फेस्टिवल नो विचार आपको यह वायोजेट करको यह मुदा हिम्मत नो काम दे हैं सरकार ने दो ढ़ाई मेहने पहले ही निरने लिया है कि जी एस्टी पंजी कुरूत हर MSME को एक करोड रुपिय तक के नए कर्च या इंक्रिमेंटल लोन की रकम पर ब्याज में दो प्रतिशत की छूट दी जाएगी साथियों सरकार ने एक ओनलाइन प्लेटफॉर्म जी इएम जैम याने गवर्मेंट इमर्केल प्लेस भी बनाया गया इस प्लेटफॉर्म की विश्यस्ता यह है कि केंद्र सरकार के हर विभाग में अधिकतर खरिदारी इसी जैम पॉर्टल से होती है सरकार ने ये भी नियम बनाया है कि करीब 25 प्रतिशत खरिदारी छोटे और लगू उद्योगों से ही की जाएं इसका लाप ये हुआ है कि अब देश के दूर सुदूर के गाउं में रहने वाला कोई छोटा उद्यमी भी कोई ग्रहिनी भी अपने उत्पात सीधे सरकार को बेच सकता है आज देश में खादी की अबुद्पुर्वा विक्री हो रही है सात्यों सरकार पूरी निष्टा के साथ आप सभी की आकांख्षाओं को साकार करने में जूटी है तूरीजम हो मैनुफेक्टरी हो यह हमारा सर्विस सेक्टर रोजगार के करोड़ो उसर बीते साड़े चार वर्ष में बने हैं कि मेक इन इंडिया आज ग्लोबल ब्रांड बन चुका है भाई और बैनों देश वाच्चों के विश्वास के कारण विकास की गती अब रुकने वाली नहीं है जवान हो किसान हो या फिर नवजवान हर किसी के सपनों का नया भारत मैं मानता हूं कि अब गुज्राती और गुज्रात की धर्ती पर काम करने वारे हैं लोग विश्व व्यापार में अपनी जगा बनानी चाहिए हमारा एक्सपोर्ट कैसे बड़े टार्गेट करें और यह चोटी-चोटी चीजों की बाजार में ताकत बहुत बड़ी होती है चोटे-चोटे पुर्जे चोटे-चोटे हैंडी क्राफ इसके लिए बहुत बड़ा मार्केट होता है अगर इसका फायदा हम उठा लेते हैं तो गुज्रात के लिए एक नया आफसर प्यादा होगा और हमारे पात नेश्रल लिंक्स हैं फियर अफ अन्नोन जिसको कहते हैं को गुज्रात के लिए नहीं है कहीं पर भी कहीं ने कोई कोई परिचित है हम कोशिश करें सामुएक्ता का प्रयास करें इंसेंटिव का लाव उठाएं और दुनिया के बाजार में हम अपना डंका बजाएं इसी एक अपेक्षा के साथ मैं फिर एक बार आज एमदाबाद बड़ा हुआ एमदाबाद इस काम को किया है मैं ग्रहाकों को इस शौपिंग के अंदर कि सबसे ज्यादा फाइदा उठाने के लिए आग्रह करूंगा और एमदाबादी कि मुझे पक्कावी समाहत है इसका फाइदा उठाएगा